हिंदी फिल्मों में संगीत का एक अपना ही इंपॉर्टेंस महत्व होता है और अगर वो फिल्म लव स्टोरी हो तो वेल म्यूजिक डायरेक्टर का काम उतना ही मुश्किल हो जाता है because music plays a very important role in a love story. और ऐसी ही एक लव स्टोरी इस शुक्रवार को रिलीज होने जा रही है फ्रॉम सिडनी विद लव। तो आज हमारे साथ उसी फिल्म यानी फ्रॉम सिडनी विद लव के म्यूजिक डायरेक्टर Sohail Sen हैं। Please welcome Sohail Sen. Sohail, welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you Komal ji.
Uh, मैंने सही कहा कि म्यूजिक डायरेक्टर का काम एक लव स्टोरी में मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी ज्यादा होती है?
I don't know about other composers but मेरे लिए बहुत ईजी होता है to to compose a romantic song.
हाँ हाँ।
हालांकि आइटम सॉन्ग्स कंपोज करने में uh, मेरी हालत ख़राब हो जाती है, बट I think romantic एक ऐसा जॉनर है which is I feel comfortable composing it.
अच्छा। अच्छा, और आइटम सॉन्ग्स कंपोज करना डिफिकल्ट क्यों होता है?
सी रोमांटिक सॉन्ग ज़्यादातर के ग्रो uh, होने में टाइम लगता है एंड आइटम सॉन्ग्स का क्या है कि फर्स्ट गो में ही uh, आपको ऑडियंस को ये बताना है कि नहीं the song is nice and कि अगर कोई भी लेमैन अगर फर्स्ट टाइम वो गाना सुन रहा है तो वो has to be he has to relate to it, it's like that कि उसको फर्स्ट हियरिंग में उसको गाना अच्छा लगना चाहिए, तो वो फिर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है that you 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 can't go wrong कि while composing that specific track.
oh अच्छा। हम्म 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 correct. From Sydney with love आपको कैसे मिली? मतलब जो नए प्रोड्यूसर डायरेक्टर है प्रतीक चक्रवर्ती, उनसे दोस्ती थी या on a very professional basis आपको ये फिल्म मिली?
प्रतीक से uh, को मैं पहले जानता था, दोस्ती भी थी एंड uh, जब मेरे ब्रदर की दुल्हन का बैकग्राउंड स्कोर ख़त्म किया मैंने, गाने भी काफ़ी, यश राज की फिल्म थी वो, एंड uh, गाने भी काफ़ी लोगों को पसंद आए।
हम्म यशराज की।
फिर उसके बाद I was thinking कि क्या करना चाहिए, तो then one day Prateek came and he said कि मैं ऐसी मूवी बना रहा हूँ एंड जो मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि he was very true. He said कि this is my first film and इसमें इतने गाने हैं, ये है वो है। तो uh, जो मुझे एक सबसे जो पॉइंट जो विच I like was के जो उनका बैनर था प्रमोद फिल्म्स, जिन्होंने इतने टाइम से uh, इतनी बड़ी फिल्में दी हैं, तो मैं चाह रहा था कि that I should be part of this project.
हम्म हम्म इतनी बड़ी बड़ी फिल्में दी हैं। Okay,
And जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी तो अगेन कि जैसा मैं हूँ बाय नेचर, गाने भी उस तरीके के ही हैं मूवी में, तो काफ़ी मज़ा आया।
तो इसमें सारे रोमांटिक गाने ही हैं?
रोमांटिक गाने ज़्यादातर के हैं, जैसे there is a song called Naino Ne, then there is again हो जाएगा, then from Sydney with love title track, तो ज़्यादातर के रोमांटिक गाने ही हैं इसमें।
हम्म hmm हम्म हम्म इस फिल्म के गाने बनाने में कितना समय लग गया?
हालांकि uh, फर्स्ट जब for the first time when we sat मैं और प्रतीक जब बैठे तो uh, जो फर्स्ट गाना था तो वो प्रतीक को ओके ओके लगा। क्योंकि when you working for with a person for the first time तो उनका जो नेचर है या what kind of music he he wants तो समझने में टाइम लगता है।
Correct. Correct. He wants हाँ। सही बात है।
But I think second meeting से फिर जो हम बैठे हैं वो within a month I think वो सिक्स सॉन्ग्स हमने क्रैक किए एंड उसको प्रोड्यूस किया।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म हम्म
हालाँकि प्रोड्यूस में थोड़ा टाइम लगा प्रोडक्शन में बट गाने लॉक कर दिए थे हमने with in with in a month
with in a month आप मेरे ब्रदर की दुल्हन के बाद यशराज की एक और फिल्म में म्यूजिक दे रहे हैं, वो है एक था टाइगर।
जी।
तो एक था tiger and from Sydney with love, इन दोनों का काम साइमल्टेनियसली चलता रहा या एक फिल्म खत्म करके दूसरी फिल्म में कूदे आप?
हालाँकि मैंने एक था टाइगर पहले शुरू की बट जैसे एक था टाइगर का फ़र्स्ट शेड्यूल जब डबलिन में गया तो फिर then I started working on Prateek's movie तो वो जो एक महीने का टाइम था उसमें we we cracked those songs तो वो मेरे लिए एक थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी हो गई थी।
यशराज की फिल्म करने के बाद दूसरे बैनर्स के साथ काम करने में कुछ दिक्कत होती है? Because ऐसा सुना है कि यशराज बैनर वाले यश चोपड़ा, आदित्य चोपड़ा, वो अपने यूनिट वालों को इतना पैम्पर करते हैं कि फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है दूसरे बैनर्स के साथ काम करने के लिए।
जी। या सी वो तो है ही because हालाँकि मैंने काफ़ी सुना था ये बारे में बट जब मैंने एक्चुअली मैं फ़र्स्ट मूवी की उनके साथ मेरे ब्रदर की दुल्हन तो आदित्य चोपड़ा साइड के now you are on for this project तो आपको एक्सेस है पूरे स्टूडियो में आप कोई भी स्टूडियो में अगर आपको रिकॉर्ड करना है you can do that and and because क्या है कि वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो इतना पॉजिटिव uh, है and at the same time engineers इतने अच्छे हैं वहाँ पे।
हाँ। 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 हम्म
I think पूरे इंडिया में we have Yash Raj has one of the best engineers mixing engineers and best studios and जो इक्विपमेंट्स उनके पास हैं I think they are top of the line तो कोई भी न्यू कमर कंपोजर का तो वो ड्रीम रहेगा कि वहाँ जाके मैं काम करूँ।
hmm हम्म <laughs> ड्रीम है वहां जाके, हाँ। हम्म
एंड uh, फिर जब वहाँ जाके जब आप काम करते हैं फिर मेरे ब्रदर की दुल्हन जैसा प्रोडक्ट निकलता है एंड then you know
<laughs> और आपकी जो पहली दो फिल्में थी, व्हाट्स your राशि और खेले हम जी जां से, दोनों आशुतोष गोवारिकर की फिल्में थी, आ, उनके बॉक्स ऑफिस पर नहीं चलने से आपके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में बाधा आई?
जी। जी। या uh, नहीं हालाँकि आप uh, उन दोनों पिक्चरों से मुझे इतना फ़ायदा हुआ है एंड uh, जो भी म्यूज़िकल सर्कल में जितने भी लोग जानते हैं तो वो जैसे व्हाट्स राशि थी uh, बहुत कंटेम्प्रेरी म्यूज़िक था एंड ज़्यादा कोई आउट ऑफ़ वैसे नंबर्स नहीं थे उसमें डांस नंबर्स या ज़्यादा वो नहीं थे।
हम्म
मेलोडी
मगर फिल्म के रिलीज के बाद, फिल्म के फ्लॉप होने के बाद उसका म्यूजिक बहुत पॉपुलर हुआ था।
हम्म। जी बिल्कुल।
यस,
एंड हालाँकि वो आज भी आप अगर टीवी में चैनल सर्व करें तो कहीं ना कहीं वो आ रही ही होगी पिक्चर।
करेक्ट करेक्ट, एग्जैक्टली।
एंड फिर उसके बाद जब मैंने खेले हम जी जान से की तो लोगों को लगा कि यार ये इतना यंग लड़का ये 1930 की एरा का कैसा म्यूज़िक देगा।
हम्म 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 हम्म
तो उसमें 90 चीज़ें 90 परसेंट चीज़ें हमने लाइव इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए।
अच्छा।
तो वो भी एक अलग एक्सपीरियंस था। तो उसके बाद ये है कि आप जब एक अच्छे बैनर के साथ काम करते हैं तो लोगों को ये लगता है नहीं यार ये लड़का म्यूजिकल है।
हम्म
And not doing one but two films with Ashutosh Gowariker is like
And now two films with Yash Raj.
Yash Raj. <laughs> तो uh, ये तो ब्लेसिंग ही है uh, बुज़ुर्गों की कि कि इतना अच्छे से हर चीज़ चल रही है।
That's very nice. तो प्रतीक चक्रवर्ती की दूसरी फ़िल्म का म्यूज़िक कंपोज कर दिया है या करना है अभी?
नहीं करना है। <laughs> वही I was like actually I was talking to him the other day मैं बोला अब ये तो म्यूज़िक आ गया अब नेक्स्ट कब कर रहे हैं?
हम्म।
<laughs> पर आई ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं उस प्रोजेक्ट के बारे में but whatever he is doing next is amazing क्योंकि मैंने वन लाइन सुनी है एंड I think उसमें बहुत मज़ा आएगा।
hmm हम्म अच्छा मैंने तो जोक के हिसाब से कहा था कि उनकी सेकंड फ़िल्म का music because you are doing two films of every banner इसलिए मैंने जोक के हिसाब से पूछा था मुझे ये आइडिया भी नहीं थी कि उन्होंने ऑलरेडी काम <laughs> शुरू कर लिया है।
बैनर यार।
इसके अलावा और कौन कौन सी फ़िल्मों में म्यूज़िक स्कोर कर रहे हैं आप?
नहीं। इसके बाद again I am doing another movie with a debutant but debutants के साथ तो ऐसा हो गया है कि जब uh, मेरे ब्रदर की दुल्हन की थी तो Ali Abbas Zafar he was a debutant फिर Prateek himself newcomer फिर then there is this new girl Prerna Wadhwa he is doing with Eros के साथ वो कर रही हैं एक।
Is a new director hmm
तो वो मूवी है। Then again Ali Abbas Zafar की next which is again a Yash Raj movie तो I am doing that also
okay इतने सारे म्यूज़िक डायरेक्टर्स हैं।
yeah
generally music directors के बीचों बीच में जैसे काम कैसे बढ़ता है?
okay
Is it because of the budget के uh, ये कम बजट की फ़िल्म है तो एक ऐसे म्यूज़िक डायरेक्टर को लो जो कम पैसों में का, गाने बना देगा। How how does it function
I think it depends from composer to composer क्योंकि सी काम अकॉर्डिंग टू मी अगर आप अगर देख देखने जाएँ तो first movie was What's Rashi then Khele Hum Jee Jaan Se and then मेरे ब्रदर की दुल्हन एंड then अभी मैं प्रमोद फिल्म्स की कर रहा हूँ फ्रॉम सिडनी विद लव तो लोग सोचते हैं यार uh, कि इतनी बड़ी पिक्चर की तो ये पिक्चर कैसे करेगा?
okay hmm मेरे ब्रदर के
तो मुझे मेरी ग्रैंडफादर की बात हमेशा याद आती कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता।
हम्म
कि आप if you are giving hundred percent to Yash Raj film तो आपको प्रमोद फिल्म्स के को भी हंड्रेड परसेंट देना है।
बिल्कुल सही है।
एंड तो वही जस्टिफाई होता है I think at the end of the day अगर मैं ये सोचूं कि that I am doing a Yash Raj film with Salman Khan and for the first time and अगर वो मैंने सोच लिया तो मैं कभी कंपोज ही नहीं कर पाऊँगा।
hmm hmm हम्म
कि for a creative person it's always necessary to be at ease अगर आप ये टेंशन सोच के चल रहे हैं क्या आपको कुछ अच्छा गाना बनाना है हिट गाना बनाना है तो वो आप कभी कर, कर ही नहीं पाएँगे।
हम्म फ्रॉम सिडनी विद लव इस फ़िल्म के गानों में आपका पर्सनल फेवरेट कौन सा? Of course all are your children मतलब so to so to say you know मगर फिर भी एक होता है ना कि मुझे लगता है ये सबसे ज़्यादा चलेगा या पब्लिक को ये सबसे ज़्यादा पसंद आएगा।
या uh, अब जैसे बात पहले रो, रोमांस की हो रही थी तो इसमें एक गाना है रोमांटिक गाना है, हो जाएगा।
हम्म बैकग्राउंड स्कोर भी आपने दिया है फ्रॉम सिडनी विद लव, तो how different is scoring the background music from scoring music for the song?
जी राइट। गाने उतने टफ नहीं हुए जितना बैकग्राउंड स्कोर बनाने, बिकॉज क्या है कि फर्स्ट हाफ जो of the movie is in Sydney and second half is completely different.
अच्छा, बैकग्राउंड स्कोर इज टफर। hmm hmm हम्म
तो वो दो देशों का uh, जो कॉम्बिनेशन था बदलता है साउंड वाइज, कि अगर आप 2012 में चल रहे तो आपको सीधा सेवेंटीज़ में जाना है in terms of sound, तो वो क्रिएट करने में आई थिंक नहीं, बट वो जगह ऐसी है कि वहाँ के वहाँ का एसेंस जब तक नहीं आए म्यूजिकली या राइट, तो बोलपुर में ये जगह है, तो वहाँ के जब तक एलिमेंट्स और उस जगह के जब तक साउंड्स नहीं आएंगे आपके बैकग्राउंड स्कोर में, तो वो रिलेट नहीं कर पाता इंसान फिर।
तो उसमें बैकग्राउंड स्कोर भी बदलता है? हाँ हाँ, अच्छा, okay. क्यों फ्लैशबैक में है इंडिया में जो शूट हुआ है? अच्छा, ओके, शांति निकेतन, ओके ओके। हम्म। तो this must be have been a really tough film to score the background music for.
या इसका background it it took me almost one and half month to to complete the whole background score.
अच्छा, डेढ़ महीना लगा।
Yeah yeah
तो इसके लिए आपको कुछ रिसर्च भी करनी पड़ी पुराना साउंड जानने के लिए?
आई थिंक जो हमारे डायरेक्टर प्रतीक वो है वैसे बहुत अच्छा है, बट नॉलेज पूरी जो थी I think he he gave me all the inputs कि क्या होना चाहिए क्या नहीं।
हम्म हम्म
ही वाज there throughout के एवरी रील अगर आप देखें तो ही वाज there कि नहीं यार इसे ऐसा करते हैं ये करते हैं, because it's his first baby, तो he was very cautious about things, certain things.
हम्म हम्म
I think on the whole काफ़ी मज़ा आया एंड काफ़ी इनोवेटिव चीज़ें ट्राई करनी मिली
हम्म innovative in the sense?
In terms of sound कि uh, कि अगर आप डिस्कोटेक का सीन है तो वहाँ टिपिकल डिस्को म्यूज़िक ना हो, या आप ट्रैवल कर, कर रहे हैं बोलपुर में तो वहाँ पे जो uh, का जो साउंड है या वहाँ का जो कल्चर है वो उस चीज़ को मेंटेन रखें।
हम्म
तो वैसे अगर आप गाने भी देखेंगे तो एक गाना है जो प्यारी प्यारी अभी काफ़ी पसंद आ रहा है, जिसमें बोंग लिरिक्स भी है and at the same time Hindi भी है, तो वो हिंदी मिश्रण है।
अच्छा, बंगाली और हिंदी का मिश्रण है।
हाँ, तो कोशिश यही रही है and working with newcomers ये एक एडवांटेज हो जाता है कि कि they tend to push you also के कि टू अनदर लेवल कि और आप क्या अच्छा कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा, ओके।
It's that that way.
हम्म ओह, that's very nice. अब जब हम फ्रॉम सिडनी विद लव देखेंगे, मेरे ख्याल से देखते देखते हमारे कान भी ज्यादा खुले रहेंगे, बिकॉज आप जिस तरह बोल रहे हैं कि अलग टाइप का music and we worked very hard on the background score, plus songs तो पॉपुलराइज किए गए हैं एंड पॉपुलर हो भी रहे हैं।
जी या या जी
तो here's wishing you the very best for From Sydney with Love.
fingers crossed.
<laughs> Fingers crossed. Thank you so much for being with us.
Thank you so much Komal ji.
तो दोस्तों, ये है Sohail Sen. आज के लिए बस इतना ही।